रासा इंटरनेशनल स्कूल की तरफ से आप समी का इस वीडियो में स्वावत है प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण का अध्याय साथ जिसका नाम है सर्वनाम वह पढ़ेंगे यह प्रस्ट संख्या 31 वा 32 पर है तो आएए शुरू करते हैं अध्याय साथ सर्वनाम नीचे लेखे वाक्यों को ध्यान से पढ़िये और समझे अभिशेक विध्याले पैदल जाता है अभिशेक का विध्याले अभिशेक के घर के पास ही है अभिशेक समय पर विध्याले पहुंसता है विध्याले से बापस आकर अभिशेक घर का काम भी करता है घर में अभिशेक को भी सभी प्यार से बुलाते है इन वाक्यों में अभिशेक शब्द का बारबार प्रयोग हुआ है जो पढ़ने तदा सुनने में अटपटा लगता है तथा यह वाक्य की सुन्दरता को भी कम कर रहा है यदी इन वाक्यों को निम्न प्रकार से लिखा जाए तो यह वाक्य सुन्दर लगते है अभी शेक विध्याले पैदल जाता है उसका विध्याले उसके घर के पास ही है वह समय पर इस्कूल पहुंचता है विध्याले से वापस आकर वेह घर का काम भी करता है घर में उसे सभी प्यार से बुलाते है पहले वाक्य में करता अभिशेक संग्या शब्द है अन्य वाक्यों में अभिशेक संग्या के स्थान पर उसका उसके वेह उन्हें का प्रयोग किया गया है अता है यह सभी सर्वनाम है पहले वाक्य में जो हम पढ़ रहे थे पहली पंक्तियों में पढ़ रहे थे जिन में जो करता है अभिशेक वह संग्या शब्द है और यदि हम उन वाक्यों को दूसरे हमने तरीके से यहाँ पर देखा उसमें क्या है अविशेक का जो नाम था संग्या जो है उसके नाम पर हमने सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया है जैसे उसका उसके वे हैं यह सभी क्या है सर्वनाम शब्द है आईए एक बार इसकी परिभाशा देखते हैं सर्वनाम क्या होता है जो शब्द संग्या के स्थान पर प्रयोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं जो शब्द संग्या के स्थान पर प्रयोग होते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं संग्या के स्थान पर यानि जहां पर संग्या शब्द प्रयोग हो रहे हैं उसके स्थान पर यदि कोई शब्द प्रयोग होते हैं तो वह सर्वनाम कहलाते हैं अन्य सर्वनाम शब्द वह वे तू तुम मैं हम आप उस कोई कौन जो सो यह सभी क्या है सर्वनाम शब्द हैं कुछ शर्वनाम शब्द किस प्रकार है मैं मेरा हम हमारा तुम तुमारा आप आपका उनका उनके ये वे कौन किन है उन है इसका सर्वनाम का प्रयोग कैसे करते हैं आओ बच्चो देखो सर्वनाम का प्रयोग किन किनिस सिदियों में किया जाता है अपने लिए क्या प्रयोग किया जाता है? मैं विध्याले जाता हूँ यह क्या है? अपने लिए प्रयोग किया जाता है? हम खाना खाते हैं यह किसके लिए प्रयोग किया गया है? अपने लिए प्रयोग किया गया है जैसे मैं विध्याले जाता हूँ, हम खाना खाते हैं सुनने वाले के लिए, सुनने वाले के लिए कैसे प्रयोग किये जाता है जैसे तुम किस विध्याले में पढ़ते हो जो सुन रहा है, उसके लिए कौन सा सर्वनाम प्रयोग किया गया है तुम, तुम किस विध्यालें पढ़ते हो, तुम्हारा नाम क्या है, ये सुनने वालों के लिए ये सर्वनाम शब्द प्रयोग किये जाते हैं, किसी अन्य वेक्ति के लिए, किसी अन्य वेक्ति के लिए जब हम प्रयोग करते हैं सर्वनाम शब्द, वह मेला देखने जाएग वहे कौन आ रहा है यह वहे जो शब्द है यह हमने किसी अन्य विक्ती के लिए यहाँ पर प्रयोग किया है किसी निश्चित वस्तू के लिए किस प्रकार प्रयोग करते हैं यह मेरा घर है यह निश्चित है कि यह मेरा घर है यह हमें पता है निश्चय है यह कि यह मेरा घर है तो यहाँ पर यह जो शब्द है वह सर्वनाम निश्चित बस्तू के लिए प्रयोग किया गया है यह तुम्हारी पुस्तक है यहां पर भी यह है यह है निश्चित बस्तू के लिए प्रयोग किया गया है किसी अनिश्चित बस्तू के लिए किसी अनिश्चित बस्तू के लिए जिसका हमें पता नहीं है उसके लिए हम किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करेंगे सर्वनाम शब्द जैसे पिताजी बाहर कोई बुला रहा है दूद में कुछ पड़ा हुआ है यह क्या है हमें पता नहीं है अनिश्चित है उनके लिए हम कुछ कोई जैसे शब्दों का प्रयोग करते है एक वाक्य को दूसरे वाक्य से जोडने के लिए एक वाक्य को दूसरे वाक्य से जोडने के लिए किन सब्दों का प्रयोग करते है जिसकी लाठी उसकी भैस जो करेगा सो भरेगा इसमें क्या है हमने दो वाक्यों को जोडने के लिए कुछ सर्वनाम शब्द प्रयोग किये गए है प्रश्न पूछने के लिए सर्वनाम शब्द का प्रयोग कर लेते हैं हम जैसे तुम क्या कर रहे हो अभी कौन आया है यह सभी क्या है सर्वनाम शब्द है यहाँ पर विशेश क्या है सरनाम शब्दों का प्रयोग सभी के लिए समान रूप से किया जाता है जैसे वह गीत गाता है वह गीत गाती है यहाँ पर हम जब करता के साथ सरनाम शब्द का प्रयोग करते हैं तो वहे एक ही रूप में प्रयोग किया जाता है या कह सकते हम समान रूप में प्रयोग किया जाता है उपरित वाक्यों में वहे सर्वनाम शब्द एक समाहने परन्तु वाक्य की क्रिया से उसके लिंग का पता चलता है पहले वाक्य में वह सर्वनाम शब्द पुलिंग है तदा दूसरे में वह सर्वनाम शब्द इस्सी लिंग है या किससे पता चलना है क्रिया से उसके लिंग का पता चलना है क्याकरिया हो रही है उससे उसके लिंग का पता चल रहा है कि वह इसली लिंग है या पुल लिंग है संग्या की तरह ही सर्वनाम शब्दों के भी एकवचन और भवचन रूप होते हैं जैसे अपने से बड़ों के लिए सदा आप शब्द का प्रयोग किया जाता है इसमें एक वचन और बहुवचन का भी प्रयोग किया जाता है सर्वनाम शब्द एक वचन और बहुवचन के रूप में भी होते है आईए यहाँ पर एक वचन सर्वनाम शब्द के बहुवचन देखते है मैं का बहुवचन होगा हम वह का बहुवचन वे इसे का बहुवचन इन है मुझे का बहुवचन हमे तुमका बहुवचन आप यह का बहुवचन ये मेरा का बहुवचन हमारा इसका का बहुवचन इनका तो आईए एक वार दोहरा लेते हैं अध्याय के अंतरगत क्या क्या हमने पढ़ा संग्या शब्दों के इस्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते है अपने लिए मैं और हम का प्रयोग किया जाता है दूसरों के लिए तू, तुम, और आपका प्रयोग किया जाता है किसी अन्ने के लिए यह, वह, ये, वे, उन, उसका प्रयोग किया जाता है प्रेशन पूछने के लिए कौन, क्या, कहां का प्रयोग किया जाता है एक वाक्ष को दूसरे वाक्ष से जोडने के लिए जो, सो, जैसा, तैसा, जिसकी, उसकी आदि का प्रेयोग किया जाता है तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने अध्याय साथ सर्वना पढ़ा तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए धन्यवाद